कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। आज है सैटरडे मॉर्निंग और आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। और bitcoin के जो हाल चल रहे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। छब्बीस हज़ार तीन सौ के लेवल पे bitcoin इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है। ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड डॉलर को रात को ही क्रॉस कर लिया था और हमने डिस्कस किया था कि अगर टिकता है, इन लेवल्स पे टिकता है तो अच्छी बात है, नहीं टिक पाता तो फिर वो अच्छी बात नहीं है। और bitcoin ने बखूबी खुद को टिकाया हुआ है। अगर आप देखो बिल्कुल छब्बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, twenty five thousand one hundred and seventy five के लो लगाए bitcoin ने। और इसके बाद जो bitcoin ने हाई लगाए हैं वो आप देख सकते हो छब्बीस हज़ार पाँच सौ अठारह के लेवल हैं और तब से जो है लेवल नीचे नहीं गए हैं और खुद को मेंटेन कर रखा है अभी तक। अब यहाँ पे ये पंप आ क्यों रहा है, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है। आपको पता है सीपीआई डेटा कम आया था, कम आए तो मतलब क्या होता है, पंप होनी चाहिए मार्केट। मतलब अगर सीपीआई डेटा जितना एक्सपेक्टेड होता है उससे कम आए तो वो पंप का सिग्नल होता है। उसके बाद पंप नहीं हुआ, उस दिन डंप हो गया, ठीक है। वो कहीं ना कहीं एक मार्केट का ट्रैप था, क्योंकि देखो ऑब्वियस सी बात है, जब क्या है कि मार्केट अपने ट्रैप में भी फंसाता है। सीपीआई डेटा पे क्या था कि भैया कम आया तो सब क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे bitcoin में पंप आएगा, लेकिन bitcoin ने डंप करके उन सबको लिक्विडेट कर दिया, है ना। तो ये मार्केट के रंग है, ठीक है। उस टाइम पंप नहीं आया, फिर एफओएमसी का कोई डिसीजन नहीं आया, कोई इंटरेस्ट रेट हाइक नहीं हुआ, ठीक है, वो भी एक पंप का सिग्नल था। तब भी bitcoin पंप नहीं हुआ, तब भी bitcoin ने और नया लो लेवल दिखा दिया। तो जो सीपीआई और एफओएमसी के दिन जो पंप आना चाहिए था, है ना, वो उस दिन तो नहीं आया, लेकिन कल से ज़रूर आ रहा है। Twenty five thousand one hundred and seventy five के यहाँ पे एकदम से इस कैंडल ने जो किया काम, उसके बाद लेवल सिर्फ और सिर्फ ऊपर ही गए हैं और ऊपर ही हम देख रहे हैं, ठीक है। तो जो पेंडिंग पंप था सीपीआई का, एफओएमसी का, वो अब आ रहा है मार्केट के अंदर। अब ये भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। आज है सेवनटीन जून, है ना, तकरीबन तकरीबन टू वीक्स हैं ये महीना एंड होने में। और अगर हम bitcoin की मंथली कैंडल पे चलें तो ये है bitcoin का मंथली चार्ट। ये जो आप मंथली कैंडल देख रहे हो, ये वाली, ये है जून मंथ की, जो ओपन हुई थी सत्ताईस हज़ार दो सौ के लेवल पे, इसने लो लगाया चौबीस हज़ार आठ सौ तक का, है ना। तो इस महीने अभी तक जो है bitcoin की रेंज वो सत्ताईस हज़ार दो सौ से चौबीस हज़ार आठ सौ तक बनी हुई है, ठीक है। लेकिन अगर ये ये कैंडल अपना मुंह ऊपर की तरफ फेर लेती है, मतलब ऊपर कर लेती है, जैसे ये आप देखो ऊपर की तरफ ये कैंडल ये आ सकती थी, ये हो सकता था लास्ट वीक के अंदर, जब पाँच छः दिन रह जाते हैं ना, जब मंथली क्लोजिंग के टाइम पे मार्केट आ जाता है, उस टाइम पे ऐसे गेम होते हैं। लेकिन अभी टू वीक्स पहले ये गेम हो रहा है, ठीक है, तो थोड़ा डंप का भी ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर bitcoin हमको एक अच्छी क्लोजिंग यानी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ या अट्ठाईस हज़ार या अट्ठाईस हज़ार से ऊपर मिल गई तो और भी बढ़िया बात है, ठीक है। अगर इस कैंडल ने अपनी क्लोजिंग ग्रीन में दे दी, जैसे ये ऊपर की तरफ बढ़ रही, यहाँ पे इसकी लेवल पे अगर क्लोजिंग आ जाती है, ठीक है, या आधा भी आता है, ठीक है, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ तक अगर ये क्लोजिंग देता है इस मंथ, तो भैया जुलाई मंथ के अंदर डेफिनेटली जो टारगेट पेंडिंग है पंप वाले, जो हमने डिस्कस किए हैं पहले ही, कि बत्तीस से पैंतीस हज़ार की रेंज जुलाई मंथ के अंदर bitcoin की हमको देखने को मिल सकती है। सबसे ज़रूरी है, सबसे इम्पोर्टेंट है इस मंथ की क्लोजिंग, और bitcoin ये क्लोजिंग कहाँ देता है, ये कैंडल को कहाँ क्लोज करता है, ये ही देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अभी तो अच्छे लेवल आ चुके हैं छब्बीस हज़ार तीन सौ, क्योंकि अभी यहाँ पे थर्टीन डेज़ हैं मंथली क्लोजिंग में, तो तेरह दिन में यहाँ मार्केट क्या कुछ करता है ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करेंगे सबसे पहले मीम कॉइन्स के बारे में, और बात करेंगे कुछ अंदर की जो आप सबको नहीं दिख पा रहा है, ठीक है। मार्केट में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम समझ नहीं पाते हैं या हमको दिखती नहीं है, इसलिए बोलता हूँ कि हर चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। आप देखो मार्केट के अंदर सीजन्स आते हैं, कभी ओल्ड कॉइन का सीज़न आता है, कभी मीम कॉइन का आता है, कभी वेब थ्री, वेब थ्री का तो अभी तक आया नहीं है, ठीक है, कभी ए आई क्रिप्टो कॉइन्स। तो अगर मैं बात करूं मीम कॉइन्स की, मार्केट में bitcoin के लेवल छब्बीस हज़ार पार गए हैं, नो डाउट उनके साथ साथ मीम कॉइन्स भी पंप कर रहे हैं, लेकिन इनके अंदर जो पंप आ रहा है, अगर आप देखो यहाँ पे मैं पेपे की बात करता हूँ, पेपे से मीम सीज़न स्टार्ट हुआ था अच्छे वाला, ठीक है, सत्रह परसेंट इसके भी प्राइस बढ़ गए, पाँच ज़ीरो पे आ गया ये फिर से, ठीक है। और सिक्स परसेंट फ्लॉकी इनू के भी प्राइस बढ़े हैं पिछले चौबीस घंटे में, और फोर परसेंट बेबी डॉज कॉइन, ज़्यादा कोई बड़ा मूव नहीं है, डॉज इलॉन मार्स भी सिक्स परसेंट, ठीक है। लेकिन अगर मैं meme coin, milady meme coin की बात करता हूँ तो भैया सौ परसेंट, पचपन परसेंट ये पिछले चौबीस घंटे में पंप कर रहा था। अभी लेवल नीचे है, जैसा हमने डिस्कस किया था कि भैया ब्रेक लगता है, ठीक है, वैसा हुआ है। और ये पंप बता रहा है कि बैक टू बैक जो मीम कॉइन्स में पंप आ रहे हैं, क्या मीम कॉइन का सीज़न यहाँ पे फिर से आ रहा है? अगर मैं ए आई डॉज की बात करता हूँ तो ग्यारह परसेंट ये भी ऊपर चल रहा है। हमने कल रात को ही डिस्कस किया था ओगी इनू, ठीक है, थर्टी एट टू फोर्टी परसेंट तक प्राइस बढ़ गए ओगी इनू के भी। तो अगर हम देखें मार्केट के अंदर, आप देखो बड़े बड़े मार्केट के अंदर ऑल्ट कॉइन्स हैं, बड़े बड़े पोटेंशियल वाले कॉइन्स हैं जो इस टाइम पे एक तरह से रेंग रहे हैं नीचे।
मैं ये नहीं कहता वो कॉइन्स ख़राब हैं, उनका पोटेंशियल है, वो अपने टाइम पे पंप करेंगे, जब उनका सीज़न आएगा तो वो रुकेंगे भी नहीं, है ना, अच्छा पंप कर सकते हैं। लेकिन अगर हम देखें मार्केट में जो रिवॉर्ड दे रहे हैं वो मीम कॉइन्स भर भर के रिवॉर्ड दे रहे हैं, ठीक है। नो डाउट वेल्स भी बड़ा बड़ा मूव, बड़े बड़े गेम खेलती हैं मीम कॉइन्स के अंदर। milady meme coin को तीन दिन के अंदर इन्होंने इतना पंप कर दिया, है ना। थ्री टू फोर डेज़ का अगर आप हिसाब लगाओगे मी लेडी का तो बहुत अच्छा खासा पंप किया। और ये सारे वेल्स के, ठीक है, वेल्स के हाथ में और वेल्स ही पंप कर रही हैं। तो मेरा कहने का मतलब यह है, मार्केट के अंदर भैया हर कैटेगरी है, मीम कैटेगरी भी है। और मीम कैटेगरी में अगर पैसा बनता है, मीम कैटेगरी कैटेगरी अगर रिटर्न दे रही है तो उसमें कोई घाटा नहीं है। बहुत सारे लोग मीम कॉइन्स को कुछ नहीं समझते, ठीक है, लेकिन मीम कॉइन्स ही ये बता रहा है कि अगली पिक्चर, अगले बुल रन में यही कॉइन्स आपको अच्छे पंप होते हुए दिखेंगे। हम बाकी कॉइन्स को भी देखेंगे, ओल्ड कॉइन को, लेकिन उनके मुकाबले जो हज़ारों परसेंट वाली रैलीज होंगी वो मीम कॉइन्स की ही होंगी, ठीक है। जो हज़ार परसेंट, दो हज़ार परसेंट एक महीने में या पंद्रह दिन में, वैसे नज़ारे सिर्फ यही कॉइन्स हमको दिखा सकते हैं अगले बुल रन में। तो एक तरफ रिस्क तो है लेकिन रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जो भी मार्केट में कर रहे हैं रिसर्च के साथ करें, और ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं फिर से जो है मीम कॉइन्स का सीज़न वापस आ सकता है, है ना। तो जहाँ तक हम बात करते हैं मी लेडी की, एक रात रात में जो है एक अच्छा यहाँ पे लो लेवल भी दिखाया 408 का, ठीक है, और फिर से लेवल आ चुके हैं 5255 के, अभी हाई लगाया और यहाँ पे तकरीबन तकरीबन 5000 की जो सीरीज़ है उस पर यहाँ पे इस टाइम पे करंटली लेवल चल रहे हैं। तो milady meme coin में ज़बरदस्त पंप कंटिन्यू आ रहा है, और अगर यही रहा हाल तो भैया जल्दी हम 6000 की जो सीरीज़ है 6000 या 6500 को भी क्रॉस कर सकता है milady meme coin. तो जब भी मार्केट में एक अच्छी सिचुएशन होती है तो भैया बुल रन ट्रेंड होने लग जाता है, और आप देख रहे हो बुल रन यहाँ पे एक भारी भरकम ट्रेंड हमको देखने को मिल रहा है। और डेफिनेटली हम धीरे धीरे तो जा जा तो हम बुल रन की तरफ ही रहे हैं, है ना। तो देर सवेर तो हमको बुल रन ही देखने को मिलने वाला है, जिसका वेट कहीं ना कहीं काफ़ी टाइम से हो रहा है। 2021 में जो देखा था वो वैसा नज़ारा अब जल्दी हमको 2024-2025 में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अपडेट आ रही है यहाँ पे Chainlink को लेके, और कितने Chainlink हैं 6.4 मिलियन, यानी 64 लाख Chainlink 34 मिलियन डॉलर्स के transfer from unknown wallet to Binance. तो काफ़ी टाइम के बाद हमको Chainlink का इतना बड़ा ट्रांसफ़र देखने को मिला है, क्योंकि अगर 6.4 मिलियन Chainlink है तो बहुत बड़ा नंबर है, 34 मिलियन डॉलर के ये कॉइन्स हैं।
नेक्स्ट अपडेट आ रही है यूक्रेन की तरफ से। Ukraine to impose 18% tax on crypto profit from 2024। 2024 से 18% का जो टैक्स है क्रिप्टो के ऊपर वो लगाया जाएगा यूक्रेन के अंदर। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे सोलाना, मैटिक और एडीए। ये तीन कॉइन्स मार्केट के अंदर कहते हैं ना कि डबल मार तो झेल ही रहे हैं, डबल मार इनके ऊपर पड़ी। रॉबिनहुड की डीलिस्टिंग हुई, उसके बाद मार्केट गिरा, है ना, और ये तीनों ही कॉइन्स अच्छे खासे डंप हुए। लेकिन Bakkt delist Solana, Matic and ADA amid regulatory uncertainty. तो यहाँ पे जो है बैक्ट की जहाँ तक हम बात करते हैं, बैक्ट ने भी यहाँ पे जो है डीलिस्ट कर दिया है, अपडेट दे दिए यहाँ पे सोलाना, मैटिक और एडीए को लेके, ठीक है। और citing regulatory uncertainty in the US, the exchange says it's awaiting further clarity on how to offer more altcoins compliantly, है ना। तो एक तरह से फिर से इन तीनों की डीलिस्टिंग होती हुई बैक्ट प्लेटफॉर्म से, तो ये तीसरी मार इन तीनों कॉइन्स के ऊपर। नेक्स्ट हम बात करेंगे Binance delist Pepe from its loan product. जी हाँ, अभी एक्सचेंज से डीलिस्ट नहीं हुआ है, अभी Binance ने जो अनाउंस किया है the delisting of Pepe meme coin from its flexible loan product. तो फ्लेक्सिबल लोन प्रोडक्ट की लिस्ट से पेपे को हटा दिया है और वो दिन भी दूर नहीं है अगर पेपे ने मार्केट के अंदर कुछ नहीं किया, कोई इनका अगर इनकी टीम का कुछ बढ़िया रिस्पॉन्स नहीं रहा मार्केट के अंदर, तो जिस दिन Binance ने इसको डीलिस्ट कर दिया वो नज़ारा भी दिख सकता है। और जिस दिन Binance ने डीलिस्ट किया तो फिर बाकी एक्सचेंजेस भी देर नहीं लगाएंगी, है ना। और ये एक बहुत बड़ी बात है कि इसको हटा दिया है फ्लेक्सिबल लोन प्रोडक्ट की रेंज से, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है डाई को लेके। DAI emerge as third largest stable coin overtaking BUSD in market capitalization. Binance के ऊपर बहुत सारे फंड आए जिसकी वजह से BUSD में काफ़ी अच्छी हमको प्रॉब्लम देखने को मिली। आपने देखा BUSD से बहुत सारे लोगों ने एक टाइम पे पैसा विड्रॉ भी किया था, लेकिन अब BUSD को ओवरटेक कर लिया है डाई ने। जी हाँ, Makers DAO DAI stable coin is now the third largest stable coin by market capitalization, surpassing Binance USD which has officially declined 4.30 billion dollar. And DAI, DAI की मार्केट वैल्यू अगर हम आज की डेट में देखें तो 4.394 बिलियन डॉलर की हो गई है, है ना। तो बता रहा है कि भैया अब जो है फोर्थ नंबर पे पहुंच चुका है BUSD, जो थर्ड नंबर का सबसे बड़ा स्टेबल कॉइन था अभी मार्केट में। और सबसे पहला USDT, दूसरा USDC और तीसरा आ चुका है डाई स्टेबल कॉइन।
और लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे बिलियनियर इन्वेस्टर मार्क क्यूबन की। Mark Cuban warns 99% of crypto asset will fail और says winners will be game changers. 99% project जो हैं crypto Market के वो फेल हो जाएंगे, ये कहना है बिलियनियर इन्वेस्टर मार्क क्यूबन का। और ऐसी वार्निंग्स बहुत सारे इन्वेस्टर्स की रही हैं, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो मार्केट के अंदर, ठीक है। तो इनका मानना यही है कि मार्केट के जितने बाकी प्रोजेक्ट्स हैं, मतलब एक bitcoin और ethereum, यही मार्केट के कहते हैं ना कि एक ऐसे एसेट्स हैं जो मे बी एवरग्रीन रह सकते हैं, इनका मानने का मतलब यही है। और 99% प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे फेल होते हुए हमको दिख सकते हैं। इसके ऊपर आपके क्या व्यूज़ हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अच्छा लगा है लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है, क्योंकि crypto market is very risky market. यहाँ आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर से ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।